परचय क्या तुमने खाने से पहले सेव धोया था? नहीं, यह अच्छी आदत नहीं है तुम्हें फल और सब्जियों को खाने से पहले धो लेना चाहिए आओ सीखें अच्छी आदतों को पहचानना अच्छी आदतों का महत्व समझना भोजन की स्वास्ति प्रद आदतों को पहचानना कसरत सुभा जल्दी जगना अच्छा होता है आपने जरूर ही सुना होगा कि जल्दी सोना और जल्दी जगना व्यक्ति को स्वस्थ, संपन्न और बुद्धिमान बनाता है आप प्रत दिन दो बार दात जरूर साफ करें प्रत दिन स्नान और कसरत जरूर करें कसरत आपके शरीर को चुस्थ और स्वस्थ रख दी है दोड़ना, तैरना और साइकल चलाना कसरत के अच्छे उदहरण है खान पान की स्वस्थ आदतें अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आपको विभिन प्रकार के पॉष्टिक पदार्थ खाने चाहिए जंक फूड जैसे की पीजा और बर्गर खाने से परहिस करें क्योंकि ये पॉष्टिक नहीं होते रोज एक किलास दूद पीएं, चॉकलेट कम खाएं, चॉकलेट आपके दातों के लिए अच्छे नहीं होते खेल की आदतें आपको खेल खेलने चाहिए, सिर्फ काम और कोई खेल कूद नहीं, इससे जैक एक भूंदू लड़का बन गया खेल खेलना एक अच्छी आदत है, जिससे आप स्वस्थ और प्रसन रहते है रोज शाम को अपने दोस्तों के संग खेला करो अपने खिलोने अपने दोस्तों से साजह किया करो साजह करना एक अच्छी आदत है शयन की आदतें आप दिन भर काम करते हैं आपके शरीर को काम करने के लिए परियाप्त उर्जा चाहिए होती है जब आप सोते हैं तो आपके शरीर को आराम मिलता है आपको प्रत दिन आठ घंटे जरूर सोना चाहिए सोने से पहले आपको अपने दात जरूर साफ करने चाहिए स्वच बिस्तर पर सोएं इससे आपको गहरी नीद आएगी साफ हवा और पानी हमारे शरीर को स्वच हवा की जरूरत होती है पेड पौधे हवा को स्वच बनाने में हमारी मदद करते हैं हमें ज्यादा अवरिक्ष लगाने चाहिए हमें जीवित रहने के लिए पानी की भी जरूरत होती है आपको सदैव स्वच पानी पीना चाहिए गंदे पानी से बीमारियां होती है पीने से पहले पानी को जरूर छान लें भोजन की अच्छी आदतें हमें खाना खाने से पहले और बाद में अपने हाथ साबुन और पानी से जरूर साफ करने चाहिए अपने नाखूनों को हमेशा छोटा और साफ रखो क्योंकि नाखूनों में जीवानु छिपे होते हैं जो हमारे शरीर में जा सकते हैं सुबह, दोपहर और रात का खाना ठीक समय पर खाया करो कुछ अन्यादते खुद को हमेशा स्वच रखें प्रत दिन स्नान करें साफ कपड़े पहने अपना काम समय पर करें खाने, खेलने, पढ़ने और सोने के लिए समय तै करें अपना ग्रिहकारिय नियमित करें अपने माता-पिता से सदैव सच बोलें घर के लिए अच्छी आदते हमें घर को हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए किताबें, खिलोने और दूसरी चीजों को उनकी जगह पर रखें अंधेरे कमरे में टीवी न देखें और देर रात तक भी टीवी न देखें यह आपकी आँखों को नुकसान पहुचाएगा शौचालाई के शिष्टाचार स्नान घर और शौचालाई को हमेशा साफ सुथरा रखें शौचालाई के प्रयोग के बाद हाथों को साबुन से अच्छे से साफ करें टॉयलेट पेपर को कूडे दान में ठीक से डालें वाश बेसिन को नियमित साफ करें हमने क्या चर्चा की? कसरत हमारे शरीर को चुस्त और तंदुरुस्त रखती है जब हम सोते हैं तो हमारा शरीर आराम पाता है हमें सुबह, दोपहर और रात का खाना समय पर जरूर खाना चाहिए गंदा पानी हमारे शरीर में कई बीमारियों को जन्म देता है इसलिए हमें स्वच पानी ही पीना चाहिए हमें अपना स्नान घर और शौचाले सदैव साव सुथरा रखना चाहिए